हेलो बच्चों, welcome to Doubtnut. स्वागत है आप सबका Doubtnut की social science की क्लासेस में। मैं हूं अनुष्या, आपकी social science teacher. And कैसे हैं मेरे सारे स्टूडेंट्स? तो आपको पता ही है हम लोग फिलहाल यहाँ पे टर्म टू की तैयारी कर रहे हैं एंड आप बच्चों का चैप्टर चल रहा है nationalism in india. सो काफी सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। आज के लेक्चर में हम और आगे इस टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे। ये आपका लेक्चर सिक्स है। ओके, सो आज की क्लास में हम लोग और आगे कंटिन्यू करने वाले हैं। प्रीवियस जो कुछ लेक्चर्स थे उसमें हमने non cooperation, civil disobedience movement, क्या क्या कमी रह गई थी सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में, लिमिट्स क्या क्या थे, क्यों इंडिया के कुछ ग्रुप्स को ऐसा, कम्युनिटीज को ऐसा लग रहा था कि वो लोग कांग्रेस के साथ कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, ये सारी चीजें हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। आज हमें आगे कंटिन्यू करना है, ठीक है। सो आज की क्लास जब तक खत्म होगी आप बच्चों को ये दो टॉपिक्स अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। The sense of collective belonging, ठीक है, ये क्या है ये हम आज कवर करेंगे, साथ ही साथ क्विट इंडिया मूवमेंट। सो ये दो टॉपिक्स आज के क्लास में मैं आप बच्चों के कवर करा दूंगी। ओके, चलो तो आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले जल्दी से एक छोटा सा इंट्रोडक्शन कर लेते हैं। काफी सारे बच्चे हमारे जानते हैं मुझे, अगर आप नहीं जानते तो मैं अनुष्या हूँ एंड social science के जो भी सब्जेक्ट्स हैं, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी और इकोनॉमिक्स, आप लोग मेरे साथ कवर करोगे। फिलहाल हम लोग हिस्ट्री के टॉपिक्स को कवर कर रहे हैं। ओके, चलो तो हम स्टार्ट करते हैं अपना लेक्चर, ठीक है। तो हमने अपने पिछले लेक्चर में पढ़ा था कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के दौरान काफी सारी ऐसी कम्युनिटीज थी जिनको धीरे-धीरे ऐसा फील होने लग जाता है कि कांग्रेस के जो लोग हैं ये शायद हमारे लिए काम नहीं कर रहे हैं, है ना। जैसे हमने बात करी थी कि जो पुअर फार्मर्स थे उनको लगने लग गया कि शायद हमारी बात नहीं सुनी जा रही है, है ना। साथ ही साथ हमने डिस्कस करा था कि जो अनटचेबल्स थे, जो लोग लोअर कास्ट के थे, उनको लग रहा था कि कांग्रेस उन लोगों की बात नहीं सुन रहे हैं। साथ ही साथ मुस्लिम्स को इसी दौरान लार्ज सेक्शन ऑफ मुस्लिम्स, इनको ऐसा लगने लग गया कि हमारे इंडिया में यूनिटी कम है, मुस्लिम्स की बातों को ज्यादा सुना नहीं जा रहा है। तो ऐसे ये एक ऐसा माहौल था इंडिया में जब अलग-अलग कम्युनिटीज को लगने लग गया कि यूनिटी नहीं है क्योंकि कांग्रेस के लोग हमारी बात सुनने के लिए तैयार नहीं है, ठीक है। तो ऐसे में क्या हुआ, बहुत सारे हमारे मुस्लिम लीडर्स थे जिन्होंने ये कहना स्टार्ट करा कि मुस्लिम्स इंडिया में माइनॉरिटी हैं और अगर ऐसा ही चलता रहा तो फिर मुस्लिम्स की जो थिंकिंग है, उनके जो विचार हैं, वो कभी लोग इंडिया के समझ ही नहीं पाएंगे, ठीक है। तो इस दौरान बहुत सारे मुस्लिम लीडर्स ये कहने लग गए कि हमारी जो आइडेंटिटी है वो इंडिया में बाहर नहीं आ पाएगी, ठीक है, हमारी आवाज़ कोई यहाँ पे सुनने को तैयार नहीं है। तो ये सारे कंसर्न्स मुस्लिम लीडर्स कहने लग गए कि मे बी ये जो कंट्री है यहाँ पे हिंदू मेजोरिटी जो लोग हैं वही सब कुछ संभालने लगेंगे। ये सारी बातें उस दौरान की जाती थी।
ठीक है, तो मैंने आप बच्चों को बताया था कि इंडिया में स्टार्टिंग स्टार्टिंग में हम लोगों में कोई एकता नहीं थी, कोई यूनिटी नहीं थी। यूनिटी का ये कॉन्सेप्ट धीरे धीरे डेवलप हुआ, वो भी ब्रिटिशर्स की वजह से, है ना। मैंने आप बच्चों को कहा था कि एक टाइम ऐसा आता है जब इंडिया में अलग अलग कम्युनिटी के लोगों को लगता है कि फिलहाल हम सबकी एक बहुत बड़ी दिक्कत क्या है कि हम सारे लोग ब्रिटिशर्स से परेशान हैं, ठीक है। तो ब्रिटिशर्स से लड़ने के चक्कर में अचानक से इंडिया में जो अलग अलग कम्युनिटीज हैं उनमें एक यूनिटी आ जाती है कि फिलहाल हम सारे लोग अलग हैं पर हम सबके पास सेम दिक्कत है कि हम लोग ब्रिटिशर्स से परेशान हैं, तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। इसी दौरान क्या होता है, हम लोग कुछ अलग तरीकों से भी इंडिया के लोगों को यूनाइट करना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। और वो अलग तरीके क्या थे, हमने आर्ट के ऊपर एम्फोसाइज करना स्टार्ट करा, ठीक है। तो हमने आर्ट, पेंटिंग, ड्राइंग्स, इन सब के थ्रू इंडिया में एक यूनिटी का कॉन्सेप्ट जनरेट करना स्टार्ट करा। जैसे अगर आप इस इमेज में देखो बेटा, तो यहाँ पे बाल गंगाधर तिलक हैं, ठीक है, और आप देखोगे कि उनकी एक पेंटिंग है और आसपास बहुत सारे सिंबल्स हैं जो यूनिटी को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप देखोगे कि यहाँ पे बाल गंगाधर तिलक है, ऊपर एक टेम्पल बना हुआ है, ठीक है, यहाँ पे एक मस्जिद है, नीचे चर्च बना हुआ है। तो इन सारे पेंटिंग्स के थ्रू ये डिपिक्ट किया जा रहा है कि इंडिया एक ऐसी कंट्री है जहाँ पे हम सारे रिलीजन्स को रिस्पेक्ट देते हैं, सारे रिलीजन को वैल्यू करते हैं, ओके। तो उस टाइम पे इस टाइप की पेंटिंग्स बनने लगी जिसके थ्रू लोगों को ये बताया जा रहा है कि नहीं, हमारे इंडिया में एकता है, इंडिया में हम लोग यूनिटी को एंकरेज कर रहे हैं, ठीक है। चलो, तो ये याद रखना कि जब नेशनलिज्म का कॉन्सेप्ट हम बात करते हैं नेशनलिज्म की, तो नेशनलिज्म में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि यूनिटी बनी रहे, है ना, क्योंकि नेशनलिज्म का मतलब सबको पता है ना, हमने फर्स्ट लेक्चर में डिस्कस करा था, ये एक फीलिंग रखना कि हम सारे इंडिया के लोग जो हैं वो यूनाइटेड हैं, एक डिवोशन रखना कि इंडिया के लिए कुछ करना है। तो एक feeling of love and devotion जो होता है अपनी कंट्री के लिए, उसे हम नेशनलिज्म कहते हैं। और नेशनलिज्म को डेवलप करने के लिए यूनिटी की एक फीलिंग जनरेट करना इंडिया में बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी। इसी दौरान क्या होता है, हम लोग आर्ट के ऊपर डिपेंडेंट हो जाते हैं। हम अलग अलग आर्ट के थ्रू, जैसे अभी मैंने आपको पेंटिंग दिखाई, पेंटिंग के थ्रू इंडिया में यूनिटी को और आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो हम किन मेथड्स के थ्रू यूनिटी को जनरेट करने लगे, हिस्ट्री एंड फिक्शन, ठीक है। हम अपने हिस्ट्री को ग्लोरीफाई करने लगे। ग्लोरीफाई करना समझते हो, हिस्ट्री को बहुत बड़ा चढ़ा के बोलना कि हमारी हिस्ट्री कितनी बढ़िया थी, ठीक है। और फिक्शन के थ्रू, फिक्शन मतलब कहानियों के थ्रू हम लोग नेशनलिज्म को और ज्यादा बढ़ावा देने लगे। फोकलोर एंड सॉन्ग्स, ठीक है, अगेन सॉन्ग्स, गाना गाना गा के, ठीक है, कहानियां सुना के हम लोग नेशनलिज्म को और ज्यादा एंकरेज करने लगे। साथ ही साथ पॉपुलर प्रिंट्स मतलब बुक्स लिखना, ठीक है, सिंबल्स, अलग अलग ड्राइंग्स बनाना, पेंटिंग बनाना, इन सारे तरीकों के थ्रू हमने इंडिया के लोगों में नेशनलिज्म का एक फीलिंग डेवलप कराया। ओके, सो पेंटिंग को तो हम लोग आ, देख चुके हैं। उसके अलावा एक और पेंटिंग के बारे में डिस्कस करते हैं, एक और इमेज के बारे में डिस्कस करते हैं जो कि आप लोगों ने सुन रखा होगा पर आपने कहीं ना कहीं रिलेट नहीं करा होगा कि ये शायद हमारे नेशनल मूवमेंट के साथ कनेक्टेड है। तो भारत माता सबको पता है, है ना, भारत माता आप लोगों ने सुना होगा ये नाम, है ना। सो इंडिया को ही हम लोग भारत माता भी कह देते हैं। तो इस चीज को बेटा हम कहते हैं एलिगरी, है ना। एलिगरी हमने अपने आ, पिछले कुछ लेक्चर्स में भी, पिछले कुछ चैप्टर्स में भी देख रखा है। जैसे आपको याद होगा जर्मनी में उन्होंने एक एलिगरी को बनाया था जर्मेनिया, ठीक है। एलिगरी होता क्या है पहले वो समझ लेते हैं। किसी एक आइडिया को पेंटिंग के थ्रू रिप्रेजेंट करना, ठीक है। तो जैसे इंडिया में असली में कोई भारत माता है क्या? असली में ऐसी कोई एक वुमेन या ऐसी कोई लेडी है क्या जिनको हम भारत माता कहते हैं? नहीं, ये एक ऐसे एक, एक आइडिया है, इंडिया को रिप्रेजेंट करने के लिए हमने ऐसी एक आइडिया, एक, एक इमेज क्रिएट कर रखा है जिसको हम भारत माता कहते हैं। तो ऐसे किसी भी एक आइडिया को आर्ट के थ्रू रिप्रेजेंट करना, उसको हम एलिगरी कहते हैं। तो जैसे अपने इंडिया में भारत माता है, हम अपने इंडिया को भारत माता कह देते हैं। जर्मनी की भी एक एलिगरी है जिनको वो जर्मेनिया कहते हैं, ठीक है। ऐसी एक फ्रांस की भी एक एलिगरी है बेटा, पर ये आप बच्चों का होमवर्क है, मुझे आप लोग बताना कमेंट सेक्शन में फ्रांस की एलिगरी का नाम क्या है, ठीक है। तो अभी क्योंकि इस चैप्टर में हम लोग मेन फोकस इंडिया के ऊपर रख रहे हैं, तो हम लोग आ, इंडिया के कंटेक्स्ट से समझते हैं कि भारत माता, ठीक है, भारत माता का कॉन्सेप्ट कब और कैसे जनरेट हुआ। तो सबसे पहली बार भारत माता का जो इमेज है वो बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने क्रिएट किया था, ठीक है। मैंने अंडरलाइन कर रखा है पहले से ही क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसे ही पूछा जाएगा बच्चों कि बताओ सबसे पहले ये जो इमेज है ये किसने क्रिएट करी थी। तो बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने ये इमेज सबसे पहले क्रिएट करी थी 1870s में। 1870s में क्या हुआ, इन्होंने एक हाइम लिखी, ठीक है, तो इसे एक पोएम भी कह सकते हैं, ठीक है, एक पोएम की तरह लिखा इन्होंने। क्या लिखा, वंदे मातरम। आज के डेट में भी हमें पता है ना वंदे मातरम क्या है। तो 1870s में ये लिखा गया था और ये मतलब वंदे मातरम लिखा भी इस तरीके से था ताकि लोगों के अंदर एक फीलिंग, नेशनलिज्म की फीलिंग जनरेट की जा सके कि हाँ हमें अपने भारत माता के लिए, इंडिया के लिए कुछ करना है।
ठीक है, बाद में क्या करते हैं, ये इसी चीज को, इसी पोएम को अपने नॉवल का पार्ट बना लेते हैं। ठीक है, तो इनका एक नॉवल था आनंद मठ कह के। ठीक है, तो ये क्या करते हैं, आनंद मठ नॉवल में इस पोएम को इंक्लूड कर देते हैं। ठीक है, तो अगर आपसे क्वेश्चन आ जाए कि बताओ आनंद मठ जो नॉवल है ये किसने लिखी, तो भी याद रखना आंसर क्या होगा आपका, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। और ये जो पोएम है ना बेटा, आनंद मठ के नॉवेल्स के जो जो छोटे छोटे पार्ट्स थे, लोग स्वदेशी मूवमेंट के दौरान बहुत ज्यादा गाया करते थे। ठीक है, इसे एक सॉन्ग की तरह, गाने की तरह इस नॉवल के अलग अलग लाइंस को लोग गाने लगे। कहाँ पे? जब स्वदेशी मूवमेंट चल रहा था बंगाल में। ठीक है, अब देखो ये सारी सेम चीजें ना आपने फ्रेंच रेवोल्यूशन में भी देखी हैं। आपको याद होगा फ्रांस के लोग जब सोल्जर्स एक जगह से दूसरी जगह तक मार्च करते हुए जाते थे तो वो एक पोयम गाते हुए जाते थे, जिसको बाद में उन्होंने अपना नेशनल एंथम बना दिया था। तो आपसे ऐसा अक्सर कहा जाता है ना कि हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ, इतिहास दोहराता रहता है। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो आप खुद मतलब रिलेट कर सकते हो कि हाँ नाइन्थ में हमने ऐसा पढ़ा था, पहले चैप्टर में हमने ऐसा पढ़ा था। तो ये एक ऐसी चीज है जो सिर्फ इंडिया में नहीं हुई, बाकी कंट्रीज के हिस्ट्री में भी हमने देखा है कि ये सब होता आया है। बाकी कंट्रीज के लोगों ने भी आर्ट को, लिटरेचर को यूज करा है नेशनलिज्म की फीलिंग को जनरेट करने के लिए। तो अपने इंडिया में भी ऐसा हुआ है। ठीक है, अब क्या होता है, स्वदेशी मूवमेंट को देख के अबिंद्रनाथ टैगोर बहुत ज्यादा इंस्पायर हो जाते हैं कि हमारे लोग कितने बढ़िया तरीके से पार्टिसिपेट कर रहे हैं, और वो क्या करते हैं, इंस्पायर होके एक फेमस इमेज को ड्रॉ करते हैं भारत माता की। ठीक है, सो भारत माता की एक बहुत ही फेमस इमेज अबिंद्रनाथ टैगोर फिर से पेंट करते हैं, जो इस बार बहुत ज्यादा फेमस हो जाता है। ठीक है, सो ये जो भारत माता की इमेज है जो कि आपको इस साइड में दिख रही है, ये अबिंद्रनाथ टैगोर ने 1905 में क्रिएट करी थी। और आप एक बार ध्यान से देख लो, आप बच्चों के बुक्स में भी ये सेम इमेज है। आ, आज के डेट में जैसे अगर आप कहीं पे सर्च करते हो भारत माता तो आपको ये इमेज नहीं मिलती है ना। अगर आप बुक्स में या न्यूज़पेपर्स में कहीं भारत माता देखते हो तो आपको अलग टाइप की इमेज दिखती है। ऐसा क्यों है वो भी मैं आपको बताती हूँ, पर हाँ अभी के लिए इतना समझ जाओ कि 1905 में अबिंद्रनाथ टैगोर ने आ, इस तरीके से भारत माता को पेंट किया था। ठीक है, तो इस पेंटिंग में आप देखोगे कि भारत माता जो है इनको एक एस्थेटिक फिगर की तरह पोर्ट्रे किया गया है, मतलब एक ऐसी वुमेन जो मतलब बहुत सेल्फ डिसिप्लिन्ड है। ठीक है, देख के लग रहा है ना कि बहुत मतलब डिसिप्लिन है इनके अंदर, तो इस तरीके से पेंट किया गया है। ऐसा दिखाया गया है कि वो बहुत काम है, कंपोज्ड है, ठीक है, स्पिरिचुअल है, रिलीजियस है, ये सारी चीजें सोच के उनको पेंट किया गया है कि वो उस तरीके से दिखे। और ओवर टाइम क्या हुआ बेटा, हम लोग बार बार ओवर टाइम अलग अलग आर्टिस्ट आए, अलग अलग आर्टिस्ट ने अलग अलग तरीके से भारत माता की इमेज को पेंट करा एंड ये इमेज आज के टाइम पे कुछ ऐसी दिखती है, ठीक है। यही इमेज ओवर टाइम हमने ड्रॉ करा और ये इमेज बदलती रही। आजकल के टाइम पे अगर आप कहीं पे सर्च करो, आ, कहीं पे भारत माता को आप सर्च करो तो आपको शायद ये इमेज देखने को मिले, ठीक है। मतलब एक लेडी है, उन्होंने हमारा फ्लैग पकड़ रखा है। सो ये भारत माता एक एलिगरी है हमारी, ठीक है। एलिगरी मतलब ऐसा नहीं है कि असली में कोई वुमेन है जिनका नाम भारत माता है, हमने इंडिया को रिप्रेजेंट करने के लिए, ठीक है, इंडिया को आर्ट फॉर्म के थ्रू डिपिक्ट करने के लिए ऐसी एक पेंटिंग बना रखी है, उनको हम भारत माता कहते हैं, ठीक है। चलो, तो इस दौरान क्या होता है, हम देखते हैं कांग्रेस के लोग नोटिस करना स्टार्ट करते हैं कि अलग अलग कम्युनिटीज के लोग अलग अलग तरीके की कंप्लेन्स ला रहे हैं, ठीक है। जैसे इंडिया में उस टाइम पे अगर कोई फार्मर है तो उनकी प्रॉब्लम अलग थी, अगर कोई विमेन है तो उनकी प्रॉब्लम अलग थी, अगर कोई जमींदार है तो उनकी प्रॉब्लम अलग थी, ठीक है। तो गांधी जी और कांग्रेस के लोग सोचना स्टार्ट करते हैं कि हम कैसे इन सारे लोगों की कंप्लेंट्स को मर्ज करके एक नेशनल मूवमेंट स्टार्ट करें, ठीक है। अलग अलग लोगों की अलग अलग प्रॉब्लम्स हैं, पर कैसे हम इन सारे प्रॉब्लम्स को कंबाइन करें और इंडिपेंडेंस की तरफ बढ़ना स्टार्ट करें, ठीक है। तो ये लोग सोच रहे होते हैं कि हमको एक ऐसा मूवमेंट चाहिए जिसमें सारे लोगों की प्रॉब्लम्स को हम सॉल्व कर पाए और यूनिटी ला पाए, ठीक है। क्योंकि हमारे जो पिछले मूवमेंट्स थे बेटा, उनमें कहीं ना कहीं ये दिक्कत थी कि अलग अलग कम्युनिटीज को ये लगने लग जाता है कि कांग्रेस हमारी बात नहीं सुन रही, बाकी कम्युनिटीज की बात सुनी जा रही, पर हमारे लिए कांग्रेस के लोग कुछ नहीं कर रहे। तो अब कांग्रेस के लोग सोचना स्टार्ट करते हैं कि हम लोग कैसे एक ऐसा मूवमेंट लाए जिसमें सबको लगे कि हाँ इंडिया में एकता है, यूनिटी है, हमारी बात भी सुनी जा रही है, ठीक है। तो कभी कभी कांग्रेस के लोग मूवमेंट करते थे, उस मूवमेंट में बहुत बढ़िया यूनिटी दिखती थी, हमको लगता था कि हाँ अब तो हम ब्रिटिशर्स से एकदम मस्त बढ़िया तरीके से लड़ सकते हैं। कुछ दिन बाद ही अचानक से हम लोग आपस में लड़ना स्टार्ट कर देते थे, ठीक है। तो कांग्रेस के लोगों के साथ क्या होता रहा, कभी कभी इनको लगता था कि हमने बहुत बढ़िया एक मूवमेंट स्टार्ट कर दिया, अगले दिन ही हम लोग फिर से आपस में लड़ना स्टार्ट कर देते थे। तो कांग्रेस और गांधी जी के आ, गांधी जी के लिए उस दौरान एक मेन दिक्कत यही थी कि इंडिया में कैसे लोगों को यूनाइट करके रखा जाए, ठीक है। तो हमने अभी ड्राइंग्स के बारे में पढ़ लिया, ठीक है, हमने भारत माता की इमेज को भी देख लिया। मैंने आपको एक और चीज बताई थी कि इस दौरान अलग अलग सिंबल्स के थ्रू हम लोग आ, अपने नेशन को यूनाइट करने की कोशिश करते थे, ठीक है। तो उन अलग अलग सिंबल्स को जरा हम जल्दी से देख लेते हैं। तो अगर आप आ, देखो बंगाल में, ठीक है, स्वदेशी मूवमेंट जब चल रहा था बंगाल में, तब वहां पे एक ट्राई कलर्ड फ्लैग बनाया गया, ठीक है। ट्राई कलर मतलब तीन कलर्स थे उस फ्लैग में, रेड, ग्रीन एंड येलो। ये चीज याद रखना बेटा आपके दिमाग में, क्योंकि ऑरेंज वाइट ग्रीन ही चलेगा, हमारे फ्लैग में वो कलर है। पर जब स्वदेशी मूवमेंट चल रहा था बंगाल में, तब हमने जो फ्लैग बनाया था उसमें कौन-कौन से कलर्स थे? रेड, ग्रीन और येलो थे, ठीक है। इस फ्लैग के ऊपर आठ लोटस के फूल थे, ठीक है, कमल के फूल थे। और आठ ही क्यों, एट ही क्यों? क्योंकि उस दौरान एट प्रोविंसेस थी इंडिया में, ब्रिटिशर्स ने आठ हिस्सों में हमारे इंडिया को डिवाइड कर रखा था, एट प्रोविंसेस थी इंडिया में। उस फ्लैग में क्या था? मून भी था, ठीक है, क्रेसेंट मून भी था, ये दिखाने के लिए कि ये फ्लैग सिर्फ हिंदूज के लिए नहीं है, हम लोग मुस्लिम्स के लिए भी ये फ्लैग बना रहे हैं, ठीक है। तो अभी मैं आपको एक इमेज दिखा देती हूँ, आपको क्लियर हो जाएगा। सो, ये कलर्स थे फ्लैग के, ठीक है, यहाँ पे एक सन भी है, क्रेसेंट मून भी है और एट जो है लोटस भी है, ठीक है। तो ये फ्लैग उस दौरान इंडिया में बनाया गया था। कुछ टाइम के बाद क्या होता है, अब ये बात है 1921 की। 1921 में क्या होता है, गांधी जी अब एक फ्लैग को डिजाइन करते हैं और गांधी जी के भी फ्लैग के कलर आपको याद रखने हैं बेटा, ट्राई कलर फ्लैग था, तीन कलर्स थे, रेड, ग्रीन एंड व्हाइट, ठीक है। अब येलो नहीं है, रेड, ग्रीन और व्हाइट है। और बीच में क्या था, उस फ्लैग के बीच में एक स्पिनिंग व्हील था। स्पिनिंग व्हील पता है हमको, ठीक है, स्पिनिंग व्हील था, 1921 की बात है ये। और स्पिनिंग व्हील क्यों था, क्योंकि गांधी जी तो हमेशा से ही ये बोलते आए हैं ना कि आप लोग आ, अपने आप के ऊपर डिपेंडेंट रहो, दूसरे के ऊपर आपको डिपेंडेंट रहने की जरूरत नहीं है, ठीक है। कपड़े भी खुद बनाओ, ब्रिटिशर्स के हमें कपड़े खरीदने की जरूरत नहीं है। तो गांधी जी का ये आइडियोलॉजी डिपिक्ट करने के लिए बीच में एक स्पिनिंग व्हील डाल दिया। और फ्लैग का कलर दिख रहा है सारे बच्चों को, व्हाइट, ग्रीन और रेड है, ओके। चलो, तो ये सारी चीजें उस दौरान होने लग जाती है। आर्ट को यूज करा, ठीक है, उसके बाद हमने सिंबल्स को यूज करा, फ्लैग्स हमने बनाने स्टार्ट कर दिए। इसके अलावा एक और चीज जो कि हम लोग करने लगे, हम लोग अपने हिस्ट्री को री इंटरप्रेट करने लगे, ठीक है। री इंटरप्रिटेशन ऑफ हिस्ट्री मतलब अपने हिस्ट्री, अपने इतिहास को हम लोग फिर से समझना स्टार्ट करते हैं। इसका क्या मतलब है, जब ब्रिटिशर्स इंडिया में आए थे ना बेटा, तो उन्होंने ना हमारे बारे में मतलब बहुत बुरा बुरा कहा कि इंडिया की हिस्ट्री बहुत बेकार है, इंडिया का कल्चर बहुत बेकार है, अगर आप इंडिया के पढ़ाई करने का तरीका देखो तो वो लोग बहुत ही मतलब गलत गलत चीज़ों को पढ़ते रहते हैं, हमारे लिटरेचर बहुत खराब है। तो उन्होंने मतलब बहुत बुराइयां करी थी हमारे हिस्ट्री को लेकर, ठीक है। तो इस दौरान क्या होता है, हम अपने हिस्ट्री को फिर से पढ़ना स्टार्ट करते हैं और हम आपस में लोगों को बताना स्टार्ट करते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ब्रिटिशर्स जैसा कह रहे हैं कि हमारी हिस्ट्री बेकार है, कल्चर बेकार है, लिटरेचर बेकार है, ऐसा कुछ भी नहीं है। इनफैक्ट असलियत क्या है कि हमारी हिस्ट्री बहुत ज्यादा बढ़िया है, हमारा जो कल्चर है बहुत ज्यादा रिच है। ब्रिटिशर्स के आने के बाद हमारा कल्चर बिगड़ने लगा है, उनके आने से पहले तो इंडिया बहुत बढ़िया चल रहा था। ये चीज हमने इंडिया में सबको बताना स्टार्ट करा कि चाहे वो आर्ट की बात हो, चाहे आर्किटेक्चर की बात हो, साइंस या मैथ्स की बात हो, ठीक है, लॉ, फिलोसफी, क्राफ्ट, किसी भी चीज की बात हो, इंडिया काफी बढ़िया कर रहा था। पर जब ब्रिटिशर्स आ गए उस टाइम के बाद हम लोग थोड़ा पीछे रहना स्टार्ट करते हैं, ठीक है, ये हमने बोलना स्टार्ट करा, ठीक है। अब इस दौरान अलग-अलग प्रॉब्लम्स भी क्रिएट होने लगती हैं। आपको लग रहा है कि हम लोग बहुत बढ़िया कर रहे हैं, हम लोग आर्ट यूज कर रहे हैं, हिस्ट्री यूज कर रहे हैं, सिंबल्स यूज कर रहे हैं, तो इंडिया बहुत जल्दी यूनाइट हो गई होगी। पर थोड़ी बहुत दिक्कतें भी थी उस टाइम पे, आ, जैसे कि हम लोग जब लोगों को यूनाइट करने की कोशिश कर रहे थे ना, तो काफी सारे लोगों को लग रहा था कि ये जो भी सिंबल्स हैं, जो भी हमारे आर्ट हैं, ठीक है, जो भी हम हिस्ट्री को ग्लोरीफाई कर रहे हैं, हर जगह हम हिंदूज को ज्यादा एंकरेज कर रहे हैं, ठीक है, हमारा आर्ट, लिटरेचर, पोएम, हर जगह हिंदूज को ज्यादा एंकरेज किया जा रहा है, प्रमोट किया जा रहा है। बाकी लोग, बाकी कम्युनिटीज को लगने लगा कि हमारे लिए तो कुछ कहा ही नहीं जा रहा। तो इस दौरान बाकी कम्युनिटीज के लोगों को लगने लगता है कि वी आर लेफ्ट आउट, कि हिंदुइज्म को ज्यादा प्रमोट किया जा रहा है, बाकी कम्युनिटीज के बारे में कुछ कहा ही नहीं जा रहा। ये इस दौरान लोगों को लगने लगता है, ठीक है। तो मेन कंक्लूजन क्या है इन पूरे टॉपिक का, कि ये एक ऐसा टाइम था हमारे इंडिया के लिए जब अलग-अलग लोग, अलग-अलग कम्युनिटीज के लोग अलग-अलग चीजें कहना चाहते थे, अलग-अलग तरीके से अपने आप को एक्सप्रेस करना चाहते थे। पर हाँ, ओवरऑल यही चल रहा है कि हमारे जो लोग हैं वो ब्रिटिशर्स से आजादी चाहते हैं, कॉलोनियल रूल से आजादी चाहते थे। ओके, चलो तो अब बेटा बस एक लास्ट टॉपिक और उसके बाद आप बच्चों का ये, आ, सिलेबस का ये जो चैप्टर है, ये चैप्टर आपका खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो हमने काफी सारे लेक्चर्स लगा दिए हैं, तो बस आप लोग सोच रहे होंगे कि हिस्ट्री का चैप्टर है, चले जा रहा है, बस अब एक आपका लास्ट टॉपिक और रह गया है, ठीक है। तो इसमें आप देखो, ये एक इमेज है, आप बच्चों के बुक्स में भी होगी, उस टाइम की इमेज है तो ब्लैक एंड व्हाइट है। मैं आपको थोड़ा सा समझा देती हूँ क्या हो रहा है इसमें। ये एक विमेन प्रोसेशन है, ठीक है, बहुत सारी विमेन प्रोसेशन में आप मानो स्ट्राइक में पार्ट ले रही हैं, और ये बॉम्बे की बात है और ये क्विट इंडिया मूवमेंट के टाइम की बात है, ठीक है। तो क्या था क्विट इंडिया मूवमेंट, हम जरा इसको समझ लेते हैं, ठीक है। तो क्विट इंडिया मूवमेंट ये बात है कुछ उस टाइम पे सेकेंड वर्ल्ड वॉर का टाइम पीरियड के आसपास का टाइम है, ठीक है। तो क्या होता है, Effects of world war two हमें इंडिया में दिखने लग जाते हैं और क्रिप्स मिशन का फेलियर हम इंडिया के लोग फील करने लग जाते हैं। क्रिप्स मिशन था क्या, मैं आपको शॉर्ट में बता देती हूँ। तो जब वर्ल्ड वॉर टू स्टार्ट होता है ना बेटा, तो ब्रिटिशर्स क्या करते हैं, इंडिया के लोगों से पूछे बिना इंटरनेशनली ऐसा कह देते हैं कि वर्ल्ड वॉर टू में इंडिया के लोग भी पार्ट लेंगे ब्रिटिशर्स की साइड से। तो ये हमको बात बुरी लग जाती है कि ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है। और ब्रिटिशर्स उस टाइम पे एक वीक स्पॉट में होते हैं। ब्रिटिशर्स को अचानक से ऐसा डर लगने लग जाता है कि जापान के जो लोग हैं वो बहुत स्ट्रांग हो रहे हैं और वो धीरे-धीरे इंडिया के ऊपर शायद कब्जा कर लें, ठीक है। ये क्विट इंडिया मूवमेंट का थीम है। उस दौरान ये सारी प्रॉब्लम्स चल रही थी। ब्रिटिशर्स हमसे बातचीत करने की कोशिश करते हैं कि आप लोग प्लीज हमें वॉर में सपोर्ट दो, अगर आप बढ़िया तरीके से सपोर्ट दोगे तो हम इंडिया में कुछ हद तक आज़ादी आप लोगों को देने के लिए तैयार हैं। पर हम ये सब अब सुनने के लिए तैयार नहीं थे। हमारा ब्रिटिशर्स के ऊपर से विश्वास उठ चुका था। हमें पता था कि ये लोग बस ऐसे ही कह रहे हैं, ये अपने प्रोमिसेस को रखेंगे नहीं। तो ये लोग क्रिप्स मिशन के थ्रू हमसे बातचीत करने की कोशिश करते हैं कि हम लोग आज़ादी देंगे, कुछ हद तक आपकी हेल्प करेंगे, पर हम मना कर देते हैं कि हमें आपकी सपोर्ट की जरूरत नहीं है, ठीक है। धीरे धीरे क्या होता है, अब गांधी जी आ, सोचना स्टार्ट करते हैं कि सही में जापान के लोग स्ट्रांग हो रहे हैं, वो इंडिया के ऊपर अटैक कर सकते हैं। तो गांधी जी ऐसे में एक मूवमेंट लॉन्च करते हैं। उस मूवमेंट का नाम है quit India movement. Quit India movement हमारा फाइनल मूवमेंट था बेटा, जिसके बाद हमको आज़ादी मिल जाती है। इस मूवमेंट में गांधी जी आ, लोगों को समझाना स्टार्ट करते हैं कि हमें ब्रिटिशर से बोलना है कि आप क्विट इंडिया, ठीक है, मतलब इंडिया को छोड़ के जाओ, अब और कोई हम ऑप्शन आपको दे नहीं रहे हैं, ठीक है। तो कांग्रेस वर्किंग कमेटी ने क्या करा, एक मीटिंग रखी वार्धा में, 14 जुलाई 1942 की बात है, और इस दौरान इन्होंने ये डिसीजन लिया कि हम लोग क्विट इंडिया के बारे में बात करेंगे, ठीक है, ब्रिटिशर्स से कहेंगे कि इंडिया को छोड़ के जाओ और हम इमीडिएट डिमांड करेंगे कि हमें पावर चाहिए, ठीक है, सारी पावर्स ब्रिटिशर्स से छीन के हमें अपने हाथ में लानी है। ये डिसीजन वार्धा में 14 जुलाई 1942 में लिया जाता है, ठीक है। इस दौरान एक बहुत ही फेमस स्लोगन गांधी जी ने यूज करना स्टार्ट करा, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं डू और डाई, ठीक है, करेंगे या मरेंगे। मतलब या तो हमें ब्रिटिशर्स को बाहर कर देना है या फिर हम लोग ही फंस जाएंगे, ठीक है, क्योंकि जापान का भी खतरा है, ब्रिटिशर्स ने भी परेशान कर रखा है, तो हमें पूरी जान लगा देनी है, पूरी कोशिश करनी है कि हमें ब्रिटिशर्स को बाहर करना है। सो 8 अगस्त 1942 बॉम्बे की बात है, ठीक है।
यहाँ पे लोगों ने डिसाइड करा कि हम लोग क्विट इंडिया मूवमेंट को स्टार्ट करेंगे। ये एक नॉन वायलेंट मास स्ट्रगल होगा, ठीक है। नॉन वायलेंट मतलब कहीं पे कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होना चाहिए। और ये एक मास मूवमेंट था बेटा। मास मूवमेंट मतलब पूरे इंडिया में ये इसे फैलाने की बात हो रही थी कि पूरे इंडिया के लोग इसे साथ में मिलके करेंगे, ठीक है। तो जब क्विट इंडिया के बारे में बात होती है तो इंडिया में सारे लोग मिलके पार्ट लेते हैं, ठीक है। एंड हम लोग देखते हैं कि हड़ताल होते हैं, ठीक है, लोग स्ट्राइक करते हैं, लोग नेशनल सॉन्ग, स्लोगन, ये सारी चीजें सड़कों पे गाना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। और ये सही में एक मास मूवमेंट था। जैसे हमने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में देखा, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में देखा कि कहीं ना कहीं हम लोग आ, उतने बढ़िया तरीके से यूनाइट नहीं हो पा रहे होते, है ना, कहीं ना कहीं आ, इंडिया में वो यूनिटी नहीं थी। पर इस मूवमेंट में सही में सारे इंडिया के लोग, ऑलमोस्ट सारे लोग पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। अगेन स्टूडेंट्स, ठीक है, आप जैसे जो बच्चे थे, स्टूडेंट्स का तो हमने देखा है, स्टूडेंट्स हर एक मूवमेंट में सबसे पहले रेडिली तैयार रहते हैं। नॉन कोऑपरेशन, सिविल डिसोबीडियंस, हर एक मूवमेंट में जो बच्चे थे, आप जैसे जो स्टूडेंट्स थे, कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स थे, वो सबसे पहले तैयार रहते थे कि अगर कोई मूवमेंट है तो हम लोग पक्का पार्ट लेंगे। वर्कर्स, फार्मर्स, ठीक है, जो आम लोग थे, ये सारे ऑर्डिनरी पीपल थे इंडिया में, वो सारे लोग इस मूवमेंट में पार्ट लेते हैं, ठीक है। इस दौरान बहुत सारे हमारे पॉपुलर लीडर्स थे जो कि पार्ट लेते हैं, जैसे कि जयप्रकाश नारायण, अरुणा असफ अली, ठीक है। आ, तो अलग अलग लीडर्स इस दौरान पार्ट लेते हैं क्विट इंडिया मूवमेंट में, ठीक है। एंड क्विट इंडिया मूवमेंट हमारा एक सक्सेसफुल मूवमेंट होता है। ब्रिटिशर्स काफी टाइम तक तो कोशिश करते रह जाते हैं कि हमें जैसे तैसे आ, इंडिया में इस मूवमेंट को हटाना है, कम करना है, पर उनको एक साल से भी ज्यादा टाइम लग जाता है क्विट इंडिया मूवमेंट को हैंडल करने में। ओके, चलो, तो हमने अपने सारे टॉपिक्स को कवर कर लिया है। ये आपका लास्ट टॉपिक था जो कि मुझे आप बच्चों को समझाना था। अब हम क्या करते हैं, एक क्विज स्टार्ट करते हैं। अभी हमने जो कुछ भी पढ़ा है उसी के ऊपर ये क्विज बेस्ड है, सो आप लोग ज्यादा टेंशन मत लो, ठीक है। जो आंसर सही लग रहा है उसे आंसर कर दो, एंड आप लोग जो भी आंसर आपको सही लगे मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। जब क्लास खत्म होगी तो मैं आप बच्चों के कमेंट्स देखती रहती हूँ, मुझे आइडिया लग जाएगा कि हमारे टेंथ क्लास के बच्चों की तैयारी कैसी चल रही है, ठीक है। तो जो भी ऑप्शन आपको सही लगे, जो भी आंसर आपको सही लगे, कमेंट सेक्शन में आप लोग डाल देना, ठीक है। चलो, तो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, who was the author of the famous novel Anand Math? ठीक है, आनंद मठ जो कि एक फेमस नॉवल है, इसके ऑथर कौन थे? Option A Bankim Chandra Chattopadhyay, option B Abanindranath Tagore, option C Natesa Sastri, option D Rabindranath Tagore.
ठीक है, तो अभी हमने जस्ट अभी डिस्कस करा है ये जो फेमस नॉवल है इसके ऑथर कौन थे। ठीक है, आपको जो भी आंसर राइट लगे कमेंट सेक्शन में बता दो, तब तक हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Why had the Congress ignored the Dalits for so long? ठीक है, आपके हिसाब से क्या कारण था जिसके वजह से कांग्रेस पार्टी के लोगों ने आ, दलित्स को काफी टाइम तक इग्नोर कर रखा था? Option A due to their liberal outlook, option B due to fear from the Britishers, option C for fear of offending the Santalis, option D for fear of B R doctor B R Ambedkar. ठीक है, क्या कारण था जिसकी वजह से कांग्रेस ने दलित्स को बहुत टाइम तक इग्नोर करा? चलो, तो सारे बच्चों ने आंसर बता दिया होगा कमेंट सेक्शन में। जल्दी से हम लोग डिस्कस कर लेते हैं राइट आंसर को। ओके, तो आनंद मठ जो एक फेमस नॉवल है उनके उस, उस बुक के ऑथर थे बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। ये याद कर लेना बेटा, ये कहीं ना कहीं आपके एग्जाम में आ सकता है। ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट, कांग्रेस के लोगों ने दलित्स को काफी टाइम तक इग्नोर क्यों करा? क्योंकि कांग्रेस पॉलिटिकल पार्टी में ना बेटा बहुत सारे अपर कास्ट के लोग थे। ठीक है, तो कांग्रेस के लोगों को कहीं ना कहीं डर था कि अगर हम लोग दलित्स को सपोर्ट करेंगे तो हमारे पॉलिटिकल पार्टी में जो अपर कास्ट के लोग हैं वो बुरा मान जाएंगे, वो ऑफेंड हो जाएंगे। तो अपर कास्ट के लोगों को बुरा ना लगे, इस वजह से कांग्रेस के लोग बहुत टाइम तक दलित्स को सपोर्ट नहीं करते। ठीक है, जो कि गलत था। तो ये ऑप्शन है ऑप्शन सी बेटा, ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। जिन भी बच्चों के राइट आंसर्स हैं very very good, keep it up. अगर गलतियां हो रही हैं कोई बात नहीं, अब पता चल गया, अब याद रखना इन सारी चीजों को। ठीक है, तो अब आपका हिस्ट्री का एक चैप्टर फिनिश हो चुका है मेरे साथ। आज the sense of collective belonging, quit India movement, ये दो टॉपिक्स भी हमने कवर कर लिए हैं। नेक्स्ट अब आप बच्चों को क्या करना है, हिस्ट्री तो खत्म हो गया, नेक्स्ट आप लोग मेरे साथ कौन से टॉपिक को, कौन से चैप्टर को, कौन से सब्जेक्ट को स्टार्ट करना चाहते हो, ये सारी चीजें कमेंट सेक्शन में डाल देना। बेस्ड ऑन that मैं डिसाइड करूंगी कि नेक्स्ट आप बच्चों को क्या पढ़ाना है। ओके, पर हाँ अभी के लिए हमने इन दो टॉपिक्स को कवर कर लिया है। हिस्ट्री का एक चैप्टर आपका खत्म हो चुका है। नेक्स्ट आपको जो भी पढ़ना है सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में बता दो। ज्यादातर बच्चे जिस भी सब्जेक्ट जिस भी चैप्टर का कहेंगे मैं वही नेक्स्ट स्टार्ट कर दूंगी। ओके, चलो तो आज के लिए इतना ही करेंगे। जितने भी बच्चे हैं यहाँ पे जल्दी से क्लास को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और अपने सारे क्लासमेट्स को बता दो कि यहाँ पे टर्म टू की तैयारी हो रही है। ओके, चलो तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में, जिसमें हम लोग एकदम लाइव मिलेंगे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। सारे बच्चे टाइम से पहुंच जाना सिक्स पी एम। ओके, चलो so that's it for today. मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। Bye bye, take care and thank you.